Hey what's up guys, welcome back once again दोस्तों आची कहानी जो explain करने जा रहे है वो असल में तीन दोस्तों की है जो shortcut लेने के चकर में एक ऐसी जगां पर पहुच जाते हैं जहां पर वो जाते तो अपनी मर्जी से पर लोट कराते हैं उसकी मर्जी से अब ये कौन है, वो जगां कहां आईए थोड़ी देर में आपको पता चल जाएगा तो चलिए शुरू करते हैं, चार दोस्तों आपस में बैटकर मौज मस्ती कर रहे हैं सभी एक दूसरे से बहुत दिनों बाद मिले हैं उन्ही में से एक बंदा कहता है कि उन्हें स्वेडन जाना चाहिए उसने सुना है कि वहां की वादियों में कुछ तो बात है सभी उसकी बात पर राजी हो जाते हैं और एक डेट तैकर लेते हैं जिसके बाद वो लोग बहां निकल कर एक वाइन की दुकान पर जाते हैं वाइन को खरीदने के लिए लेगन जोई अपने साथ किसी को चलने को कहता है क्योंकि उसे बारगेन करना नहीं आता पर कोई उसके साथ नहीं जाता सभी उसके साथ मस्ती करने लगते हैं लेगन आखिर में लिउक नाम का दोस्त जाने को त्यार हो जाता अब वो दोनों अंदर पहुंचते हैं जो जो उन्हें लेना होता है वो सब लेने लगते हैं लेगन तभी लिउक की नजर उस शौप की उनर पर पड़ती है जिने कुछ गुंडों ने बंदी बना लिया था कि तभी वो गुंडे बाहर आ जाते हैं उन्हें देख कर लिउक फोरण चुप जाता है पर जोई नहीं चुप पाता जिसके चलते वो उनके हाथ चल जाता है फिर वो उसके सारे समानों को ले लीते हैं लेकिन वो अपनी वेडिंग रिंग देने से मना कर देता है ये सब वही छुपा हुआ लिउक देख रहा होता है पर वो फिर भी बाहर नहीं आता अपने दोस्की मदद करने के लिए उससे अपनी जान की फिकर जाधा थी वहीं वो रिंग ना देने के चकर में वो बंदे उसे इतना मारते हैं कि वो मर जाता है और तब भी ल्योग छुपा ही रहता है यहां से सीन शिफ्ट होता है तीन साल बाद जहां पर हम उनी चार दोस्तों को देखते हैं जो आज स्वेडेन आये हुए अपने दोस्त का सपना पूरा करने के लिए पर उन सभी से ल्यूग सबसे ज़ादा दुखी होता है क्योंकि अगर वो चाता तो उस दिन अपने दोस्त को बचा लिता वो हासा उसे हर दिन याद आता है लेकिन उसकी बुजदली के कारण वो मारा गया अब सभी उसकी फोटो को एक पत्थर की उपर रख कर आगी की ओर चल पड़ते हैं पर इतने में ही टॉम का पैर स्लिप हो जाता है वो गिर जाता है जिसके बाद जब वो उटता है तो सही से चल ही नहीं पा रहता क्योंकि उसके पैर में मोच आ गई थी अब सभी दोस्त मिलकर डिसाइड करते हैं कि वो एक शौटकट रास्ते से जाएंगे जो कि उन्हें मैप में शो भी हो रहा है पर लियूक नहीं मानता क्योंकि वो पूरा रास्ता जंगल के बीचों बीच से होकर गुजरता है और उन्हें अभी लंबी ट्रेकिंग करनी है इसलिए वहाँ जाना सही नहीं होगा पर सभी दोस्त उसे मना लेते हैं और फिर वो सारे अपने सफर पर निकल पड़ते हैं और ये रास्ते उन्हें अपने रास्ते से काफी छोटा लगता है लेकिन दोस्तों यहां से अब इस कहाने में कुछ ऐसा है ट्वेस्ट और टैनाने वाले हैं जो आपको सूचने पर मजबूर कर देंगे कि ऐसा भी कुछ होता है क्या जब वो जंगल के कुछ अंदर पहुचते हैं तो उन्हें अजीब से कटीले पेड़ दिखाई देते हैं और किसी जानवर की लाश उसी पर लटकी हुई मिलती है वो बहुत ही अजीब वे में ऐसा लग रहा था कि अभी कुछ दिर पहले इसे यहाँ पर लाए गया हूँ भी नहीं था गेट खुला हुआ था अंदर जाने पर इने वहां कुछ बहुत ही आजीब चीज़े देखने को मिलती हैं जैसे कि कुछ पुरानी बंदू के कुछ टप्स और कुछ लॉकेट जो उन्हीं सिंबल्स किती जो इन्हें रास्ते में पेलों पर बने हुए मिले थे और एक सरकटी हुई मूर्ती जो देखने में हद से जादा डरावनी लग रही थी शायद यह कोई इनसान है या फिर किसी इनसान के पुतले के उपर किसी जानवर की चमडी को लगा दिया हूँ कुछ भी हो सकता है सभी को थोड़ा अजीब तो लगता है पर यह जंगल है ऐसे जानवरों की लाशे हड़िया मिला आम बात है सभी वही आग जुला कर मोमेंट को एंजॉय करते हैं और देर रात बाते करने के बाद सूने के लिए चले जाते हैं पर आदी रात को ऐसा लग कुलता है वह नजानी कैसे उसी वाइन शौप पर बहुच जाता है जहां पर जोई की मौत हुई थी उसकी आँखों के सामने और वो कुछ भी कर नहीं पाता इतने में उसकी आँख खुल जाती है और वो खुद को कीबिन के बाहर खड़ा हुआ पाता है लेकिन यह एक से फिली ने कहीं दिखाई नहीं दे रहाता वो उसे ढूंडने के लिए उपर जाते हैं तो देखते हैं कि वो बहुत ही आजीब तरीके से बिना कपलों के उसी सरकटी हुई मूर्ती के सामने प्रे कर रहा है और पुकानने पर भी वो कुछ जवाब नहीं देता कुछ देर ह हो जाती है और वो खुद बखुद नॉमल हो जाता है और नीचे आ जाता है किसी को कुछ समझ नहीं आना था कि असल में कल रात को क्या हुआ सब तो ऐसे बिहेव कर रहे हैं जैसे मानों सब कुछ नॉमल हो लेकिन अब चीज़ें बदल रही है वो जब बहां निकलते हैं त पर ल्यूक कहता है कि ये गलत है हमें साउत की ओर जाना जाए है लेकिन टॉम उन दोनों की बाते सुनकर चल पड़ता है इसलिए वो सभी उसे फॉलो करने लग बीश रास्ते में ल्यूक उन्हें कल रात के बारे में पूछता है तो फिल कहता है कि वो बस एक बुरा सपना था उसे भूल जाओ तभी उन्हें खुद के सामने एक और केविन दिखाई देता है हूब हूँ वैसा ही लेकिन वो उसे इगनोर कर देते हैं और इस बारी वो किसी अंजान चीजों पर भरोसा नहीं करेंगे इसलिए आगे बढ़िने लगते हैं इन्हें चलते-चलते काफ मुझे कोई रोड दिख जाए इसलिए वो अकेले के कुछ दूर आता है लेकिन तभी उसे वहाँ पर किसी की परिछाई दिखती है जिसको देखकर वो इतना जादा डर जाता है और भागते हुए अपने दोस्तों के पास आता है इस बारे में बताता है उसे कुछ वहाँ द गरबल है हमें निकलना चाहिए पर डॉम उसे सुनाते वे ठकता नहीं और ये बात इतनी जादा बढ़ जाती है कि दोनों में हाता पाई होने लगती है और उनके दो दोस्त आकर उन्हें अलग करते हैं और फिर वो सभी लिव के पीछे चलना शुरू कर देते हैं और बस च क्रेडिट कार्ड भी मौजूद था जिसकी डेट थी 1984 यानि कि ये लोग जो भी होंगे आज से कई साल पहले यहां पर आये थे पर वो अपना टेंट छोड़ कर क्यों चले गए और क्रेडिट कार्ड भी ये तो काफी ज़रूरी होता है तब ही फिल उन्हें फोरन यहां से बहाँ निकलने को बोलता है क्योंकि उसे कुछ सही नहीं लग रहा है कुछ बहुत बुरी वाइप सा रही है पर अभी इन्हें एक और रात यहां पर रुखना होगा क्योंकि रात काफी हो गई है और ऐसे मैं हाइक करना सही नहीं है इसलिए सभी अपना टेंट वहीं लगा जाता है उसे लग रहा था कि वो पागल हो चुका लेकिन कुछी देर बाद वो फिर से जोई के मौत वाले दिन का एक सपने के जरीय देखने लग इस बारी तो वो खुद ही अपने दोस्त को मार रहा था और इसी बीच उसे किसी के चिलानी की आवाज आती है वो तुरंदी ब आवास को जंगल में सुनते हैं जो कि बहुती जादा बदल चुकी थी वो किसी जानवर की तरह चिला रहा था जिसको वो सुनकर वो सभी अपने दोस्त को बचाने के लिए उसकी तरह भाग दे लेकिन वो कहीं भी नहीं मिलता आकिर वो इस टाइम कहां चला गया और यह सब अपने टेंट से भी बहुत दूर आ चुके हैं इसलिए उन्हें वहीं खुले में अपनी रात को गुजारना पड़ता है। तो बच्चे भी हैं वो लोग उन्हें क्या जवाब देंगे। इतनी बेहरेमी से कौन इनके दोस्त को मार सकता है। लेकिन अब इन्हें सबसे पहले तो मैप को ढूनना होगा। टॉम कहता है कि वो मैप तो फिल के पास ही है हमें उसकी लाश को नीचे उतारना होगा। वन पास से डॉम बहुत गुसा करता है और उसे उसकी जान का वास्ता देते हुए कहता है क्या तुम भी चाते हो कि तुम्हारा भी यही हाल हो अच्छा ठीक है हम इसको दफना देते हैं। वो लोग फिल की लाश को लकडियों से ढख देते हैं देनागी की और निकल जाते पर अबीदा कि यह बाहर नहीं निकल सके थे जंगल से जंगल में घूमे जा रहे हैं और बीच में इन्हें पीने का पानी मिलता है जिसी यह तीनों पीने लगते हैं। लेगिन तभी फिल देखता है कि वहाँ पर एक मक पड़ा हुआ है किसी के पैरों के निशान भी है। वो उसे फॉलो करके उपर हिल पर जाता है और वहाँ से देखकर उसे बता चलता है कि अब वो बहुत ही करीब पहुच चुके हैं। बस कुछ दूर और है जिसके बाद वो इस जंगल से आज़ाद होंगे। यही बात बताने के लिए वो अपने दोस्तों के पास आता है ले प्रांदेरे में जा कर एक पीड से ठकरा जाता है ज्सकी वज़ह से वो गिर जाता है और फिर से उसी वाइन शॉप है जहां पर वो एक van फिर से अपने दोस्त की मौत को देखता है। लगिन इस बारी बाहर उसके दोस्तों उसका इंतिजार कर रहे थे जिन्EP बथा आने ही वाला होता है कि इतने में उसकी आँख खुल जाती है अब वो टॉर्च लेकर डॉम को आवाज लगाना शुरू करता है अब यहां डॉम उसे एक पेड़ के बीचे बहुत ही डरी होई हालत में मिलता है लिउक उसे जॉन के बारे में पूछता है तो वो बताता है कि उ उसे कोई ले गया वो बहुत ही तीज था इसलिए मैं उसे देख नहीं सका तब लिउक उसे एक चटान के बारे में बताता है जो यहां से थोड़ी ही दूरी पर है उन्हें कुछी दूर चलना होगा और बस फिर वो यहां से निकल जाएंगे उसकी बार डॉम मालने ता और दोनों ही तेजी से अपने कदम बढ़ाने लगते हैं और इतनी जल्दी कहां मैंने आपसे शुरुआत में ही खा था कि एक ऐसी जगाएं जहां पर जाते तो वो अपनी मर्जी से हैं लेकिन वहां से लोटकर वो उसकी मर्जी से आते हैं दोनों बस चलते रहते हैं बिना कौम की नजर पड़ती है सेम वही हाल अब जौन का भी किया जा रहा था जो हाल कुछ दिन पहले फिल का हुआ था वही पेड़ वही दर्दनाक मौत पर कौन है ये लोग इन सब के पीछे और क्यों मार रहे हैं इन लोगों को या फिर सालों से ऐसी चलते वे आ रहा है क्या यह ही वज़ा है कि इस कहानी का नाम है रिचुल यानि की एक रिवाज कुछ भी हो सकता है आईए पता लगाते हैं आँखे खुली रखी और लाइट को ओन कर दीजे क्योंकि शायद डर का महौल बनने वाला है ये लोग उसी रास्ते पर आगे बढ़ते हैं शायद वहां कोई रहता है जो इनकी मदद कर दे लिगने इतनी में कोई पीछे से आकर इन दोनों पर वार कर देता है और इन्हें मार कर भी होश करता है जब इनकी आँख खुलती है तो ये खुद को फिर से एक केबिन के अंदर पाते हैं दोनों को रसी से बांदा हुआ था यहां लियोग ए इसे तोड़ कर तुम अपने और फिर मेरी रसी को काड़ दो जिसके बाद हम बहां निकल जाएंगे लेकिन इतने में दोस्तों वहां पर कुछ लोग आते हैं जिसमें एक बूढ़ी लेडी भी थी जो किसी शैतान की तरह लग रही थी वो लिग के पास आकर उसके चेस्ट पर लगे उस घाव को देखती है और फिर अपने घाव को भी दिखाती हुए कहती है कि देखो ये मेरे शरीर पर भी है फिर वो उसे पीने को पानी देती है लेगिन डॉम की और वो देखती भी नहीं इसलिए वो उसे पीने को पानी मांगता है तो वो लेडी उसे उपर ले के बाद वो इस केविन को जला देगा अब वो ऐसा क्यूं कह रहा है लिव को भी समझ में नहीं आता तब ही हम देखते हैं कि कुछ लोग डॉम को बाहर लेकर आ रहे हैं और फिर उसे लाकर एक जगा पर बांद देते हैं उसके पीछे पूरे कबीली के लोग खड़े हुए है सुबा से शाम हो जाती है और वो ऐसे ही खड़े रहते हैं पर दोस्तों जब रात होती है तो किसी आहट को सुनकर वो सबी लोग अपने घुटनों पर आ जाते हैं वो उसके सामने हाथ जोड़ने लगते हैं पीड की जाड़िया हिलना शुरू हो जाती है डॉम को कुछ भी तो वहाँ पर एक बहुत ही विशाल और डरावना सा दानव था जिसकी जलक हम थोड़ी सी देख पाते हैं वो डॉम को अपने साथ ले जाता और वहीं ले जाकर पेड़ पर मार कर टांग देता है तो असल में यही दानव है जो लोगों को मार रहा है यह असल में एक रिच् चाहिए और इसलिए वो आए देन इंसानों की बली देते हैं उदर लिव कि यह सब देख रहा होता है तो वो पूरी तरह से हैरान था पर इसी दौरान उसे खुद की रसी को भी खोल लिया था तभी वहाँ पर एक लड़की आती है जो उसे अच्छी से बिहेव करती है यहा बताती है कि वो उस दानव को गौड मानते हैं और उसका नाम है ओटमन लेगिन तुम घबराओ मत तुम्हारे साथ वैसा कुछ भी नहीं होगा क्योंकि तुम अब हमारे ग्रूप में शामिल हो गयो अपने इस चेस पर लगे निशान की वज़े से उस दानव ने तुम्हें होगी अब सो जाओ क्योंकि कल वो फिर से आगा और तुम्हें भी उसके सामने जुकना पड़ेगा उसकी बातों को सुनकर लियुक बहुत जादा डर जाता और यहां से भागने का प्लान मनाता है लेकिन जाने से बेले वह अपने दोस्ते किया वादा तो पूरा कर ले जिस बारी में आग लगा देता है कि तभी बाहर हम हलचल सुनते हैं वो दानव फिर से आगया क्योंकि अभी अभी उस लड़की ने एक रूल को तोड़ दिया है किसी भी बाहर वाले को अंदर का पूरा राज बताकर जी हां उस लड़की ने जो किया वो गलत था पर वो भी लि यहां पर आकर फस गई लियुक के पास भागने का सही मौका है इसलिए वो एक रूम में जाकर वहां रखी एक बंदू को उठा लेता है और वहीं बाहर वो दानव आ गया था और अपना आतंक मचाना शुरू कर देता है लियुक जैसे तैसे करके बाहर की और आता है तो वो देखता है कि उस दानव ने कबीले की मुख्या को भी मार डाला है और यहां मुश दानव का असली रूप देख पाते हैं जो किसी जानवर की तरह लग रहा था लेकिन बहुत ही विशार लेकिन अब लियुक को अपने दोस्त का बदला लेना है इसलिए वो उसके उपर गोल लेता है फिर उसके मुँपर अपना पैर रहकर किसी रिवाज को पूरा करने लगता इतने में लियुक की नजर एक कुलहारी पर पढ़ती है जिसे वो उठाकर उसे जूर से वार करता है और फिर वहां से भागती वो जंगल के कोनी पर आ जाता है यहां में एक और रासपता चलता है चाहे कुछ भी हो जाए वो दाना वे जंगल के बाहर नहीं आ सकता उसकी शक्तियां वहीं तक सीमीद है और जब यह बात लियुक को समझाती है तो वह से वहीं खड़े होकर बहुत ही गंदी गंदी गालिया देता है हमें उसके चेहरे पर वो गुसा वो नफरत दि सही तरीका है ऐसा कुछ सभी को अपनाना चाहिए या फिर ये गलत है आपको क्या लगता है कि क्या आप किसी ऐसी ट्रिप पर गए है जहां आपको ऐसा कुछ मैसूस हुआ अगर आपके साथ ऐसी कोई घटना हुई है तो नीचे कॉमन करके ज़रू बताएगा बिलते हैं ल